हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो welcome है आप सभी का Against The Sky Supreme के एक और नए एपिसोड में। अगर आपने इसका पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो वो देख लेना, साथ ही इसके Novel भी एक्सप्लेन कर दिए गए हैं तो आप उसको भी देख सकते हैं। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो उनको भी एक बार चेकआउट कर लेना। तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड की स्टार्टिंग में हम तैन्यून और शाओ युआन को देखते हैं, जहाँ पर कि शाओ युआन तैन्यून से कहता है कि अगर तुम मुझे नहीं मारोगे तो मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। जिस पर तैन्यून कहता है कि अगर तुम मुझे वो बताओगे जो मैं जानना चाहता हूँ तो मैं तुम्हें जाने दूंगा। उसकी इस बात पर शाओ युआन एग्री कर जाता है, जिसके बाद तभी तैन्यून उससे पूछता है कि उस रात बाकी के वो दो ग्रुप्स कौन थे जिन्होंने कि सेकंड एल्डर पर हमला किया। जिस पर शाओ युआन कहता है कि मैं कसम खाता हूँ, मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता। फिर तैन्यून कहता है कि किसने सेकंड एल्डर को हर्ट किया, जिस पर वो जवाब देता है कि वो हम नहीं थे। जब हमने शिंगफेंग को खत्म करने के लिए अपने आदमियों को भेजा था तो वो सब बहुत ज्यादा इंजर्ड हो गए थे। फिर तैन्यून उससे आगे पूछता है कि किसने मेरे मेरिटोरियस लाइनेज के स्पिरिट स्टोन्स को लूटा। अब उसकी इस बात को सुनकर डिसाइपल्स भी हैरान हो गए थे और वो आपस में कहने लगते हैं कि क्या कहा, मिलियंस ऑफ स्पिरिट स्टोन्स, तो इसीलिए ही तैन्यून इतना ज्यादा भड़का हुआ है। एक लाइनेज के लिए बिना स्पिरिट स्टोन्स के मूव करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। जिसके बाद शाओ यान उसको जवाब देते हुए कहता है कि मैं सच में नहीं जानता, प्लीज मुझको जाने दो, मेरी जान छोड़ दो। जिसके बाद तैन्यून उस पर अपना पैर रखता है और कहता है कि अपनी बकवास बंद करो, मैं तुम्हें लास्ट चांस दे रहा हूँ, मुझे जल्दी बताओ सेकंड एल्डर को मारने के लिए तुम्हें किसने भेजा था। मैं इसके पीछे के मास्टरमाइंड को जानता हूँ, तो तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम बोलने से पहले सोच लो, वरना अगर तुमने मुझसे झूठ बोला तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जिसके बाद तभी शाओ यान अपने मास्टर की तरफ देखता है, पर उन्हें देखने के बाद उसकी कुछ भी बोलने की हिम्मत नहीं होती और वो एक बार फिर से झूठ बोलते हुए कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। अब उसको ऐसे करते हुए देखकर तैन्यून उससे कहता है कि आखिर कोई इंसान मरने से पहले इतना झूठ कैसे बोल सकता है। इतना कहते ही तैन्यून उसको हवा में उछाल कर उसको एक जोरदार किक करता है। फिर तैन्यून अपने डिवाइन आइज का यूज करके उसको अपने वश में कर लेता है और वो उससे कहता है कि तुम्हें जो कुछ भी पता है वो सब हमें बताओ। साथ ही तैन्यून उसको जोर आवाज में बताने को कहता है जिससे कि बाकी सब भी सुन सके। जिसके बाद वो बताना शुरू करता है और कहता है कि मेरे मास्टर लू हांग ने मुझे ये सब करवाया। ये सुनकर वहाँ पर मौजूद बाकी डिसाइपल्स बहुत ज्यादा हैरान हो गए थे और वो कहते हैं कि वो तो लॉ एंड एनफोर्समेंट के एल्डर हैं, अगर ये सच हुआ तो ये तो लॉ का वायलेशन है। अब ये सुनकर तभी एल्डर लू हांग उस पर चिल्लाते हुए कहते हैं कि तुम आखिर कैसे डिसाइपल हो, सबके सामने अपने मास्टर को बेइज्जत करते हो। जिसके बाद तैन्यून जिसके बाद तैन्यून उससे आगे पूछता है कि आखिर उन्होंने तुमसे ऐसा सब क्यों करवाया। जिस पर शाओ यान उसको आगे बताता है कि हमारे एक लॉ एनफोर्समेंट एल्डर शिव योंगमिंग मिस्टीरियसली मारे गए, मेरे मास्टर मर्डरर का पता नहीं लगा पा रहे थे, लेकिन उनको बिलीव था कि ये जरूर आप ही होंगे, इसीलिए इसी नफरत के चलते उन्होंने मुझसे ये सब करवाया। उसकी बातों को सुन सुनकर एल्डर लू हांग को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था और वो उस पर चिल्लाते हुए कहते हैं कि अपनी बकवास बंद करोगे, पर वो तैन्यून के कंट्रोल में था इसीलिए वो चुप नहीं होता। वो आगे कहता है कि उन्होंने ही हमें ऑर्डर दिया था और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर मेरिटोरियस लाइनेज का कोई और भी दिख जाए तो उसको भी मार देना। जिसके बाद अभी अचानक से एल्डर लू हांग उस पर चिल्लाते हुए कहते हैं कि नालायक कहीं कि क्या तुम अपना मुंह बंद नहीं करोगे। अब सबको सब कुछ पता चल चुका था। जिसके बाद तैन्यून शाओयुआन को नॉर्मल बना देता है, मतलब कि अब वो तैनियन के कंट्रोल में नहीं था। फिर तभी एल्डर लू हांग चिल्लाते हुए उस पर कहते हैं कि आज तो मैं तुम्हें मार ही डालूंगा, तुमने अपने मास्टर और अपने एंसेस्टर की बेइज्जती की है। और वो शाओयुआन को कुछ भी कहने का मौका तक नहीं देते और उसको वहीं पर खत्म कर देते हैं। अब सब कुछ जाने के बाद डिसाइपल्स आपस में बातें करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ तैनियन तो वहाँ से जाने लगता है, पर तभी और कहते हैं कि तैनियन तुम बहुत ज्यादा क्रूअल हो, तुमने मुझे फंसाने के लिए शाओयान को ये सब कहलवाया, लॉ के मुताबिक तुम्हें मेरे साथ चलना होगा इस मैटर को अच्छे से इन्वेस्टिगेट करने के लिए। पर तभी तैनियन उससे कहता है कि मेरे पास अब भी बहुत सारे काम हैं, तो अभी इस मैटर पर डिस्कस करने के लिए मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। अगर ऐसा नहीं होता तो मैं आपको इतनी आसानी से शाओयान को मारने नहीं देता। आपने मेरे मेरिटोरियस लाइन्स के दो एल्डर्स को खत्म करने की कोशिश की। उसकी इस बात को सुनकर एकदम से एल्डर्स चिढ़ जाते हैं और कहते हैं कि अपना मुंह बंद करो, आखिर तुम पब्लिकली किसी पर ऐसा इल्जाम कैसे लगा सकते हो? तुम्हारे पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो तुम मेरे साथ चलो वरना मैं तुम्हें यहीं पर मार डालूंगा। जिसके बाद तभी तैनियन उनके साथ जाने के लिए मान जाता है। फिर तभी एल्डर तैनियन को अपनी स्पिरिचुअल रूप से बांध देते हैं। वहीं वो दूसरों से भी कहते हैं कि अगर किसी ने भी मेरे खिलाफ र्यूमर्स फैलाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जिस पर डिसाइपल भी कहते हैं कि जैसा आप कहें एल्डर। जिसके बाद एल्डर तैनियन को लेकर लॉ एनफोर्समेंट हॉल में चले आते हैं। अब वहाँ पर आने के बाद एल्डर तैनियन से कहते हैं कि हाँ वो मैं ही था जिसने कि ये सब किया, बताओ तुम क्या कर लोगे, आज तुम्हारी बात मेरे हाथों होगी। उनकी बातों को सुनने के बाद तैनियन एटीट्यूड में उनसे कहता है कि मुझे नहीं लगता कि आपके लॉ एनफोर्समेंट वाले अभी मुझे मार पाएंगे। जिस पर तब एल्डर उससे कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत की तो दाद देनी होगी, तुम मरने से पहले भी इतने ज्यादा एरोगेंट बन रहे हो। जिसके बाद तैनियन एल्डर की स्पिरिचुअल रोप से खुद को आजाद कर लेता है। उसकी आइस एट्रीब्यूट नटल फायर को देखकर एल्डर उससे कहने लगते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी नटल फायर मेरे साथ कम्पीट कर सकती है। जिस पर तभी तैनियन उनसे कहता है कि लगता है कि आप सोल रियलम के नाइन्थ लेवल पर हैं, लेकिन क्या फायदा, आपको फिर भी मरना पड़ेगा। इतना कहकर तभी तैनियन लुओयान से कहता है कि लुओयान इसको खत्म कर दो। जिसके बाद तभी लुओयान बाहर आ जाता है और वो आते ही उन पर हमला कर देता है। वहीं लुओयान वहीं लुओयान एल्डर से कहता है कि तुम मेरा सामना नहीं कर सकते हैं तो क्यों ना तुम सरेंडर कर दो। जिस पर एल्डर चिढ़ते हुए उससे कहते हैं कि अपना मुंह बंद करो, तुम खुद अपनी मौत को ढूंढ रहे हो। इतना कहकर वो उस पर हमला करते हैं। वहीं तभी लुओयान उनके अटैक को ब्लॉक करते हुए कहता है कि ये तो बहुत बुरी बात है कि तुम्हें खुद नहीं पता कि तुम्हारे लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा। जिसके बाद लुओयान के हमले से उस एल्डर की स्वॉर्ड टूट जाती है और फिर हम देखते हैं कि उसकी बाकी स्पिरिट बॉडीज वहां से बचकर निकलने लगती है। अब ये देखकर तभी तैन्यू लुओयान से कहता है कि तुम अच्छी तरीके से जानते हो कि तुम्हें क्या करना है, है ना। अब तैन्यू का ऑर्डर मिलते ही लुओयान अपनी पावर्स का यूज करके अपने पर्पल स्पिरिचुअल बबल्स की मदद से उसकी स्पिरिट बॉडीज को उसके अंदर कैद कर लेता है। अब अपनी ऐसी सिचुएशन को देखकर वो एल्डर कहने लगता है कि तैन्यून प्लीज मुझे जाने दो, मैं कसम खाता हूँ कि मैं तुरंत यहाँ से चला जाऊंगा और मैं दोबारा कभी तुम्हारा दुश्मन नहीं बनूंगा। पर तभी तैन्यून उससे कहता है कि अब बहुत ज्यादा देर हो गई है। जिसके बाद तैन्यू लुओयान को इशारा करता है और तभी लुओयान अपने उन बबल्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है। जिसके बाद तभी उस एल्डर की लास्ट वाली बॉडी तैन्यून से कहती है कि सैकड़ों सालों तक मेरे लिए प्रैक्टिस करना आसान नहीं होगा, तो अब तो मुझे जाने दो। पर तभी तैन्यून उसके करीब आकर कहता है कि अभी तो तुम मुझे मारने वाले थे और अब तुम खुद ही अपनी जान की भीख मांग रहे हो।
और चाहते हो कि मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूँ? क्या मजाक है, मुझे बताओ वो सारे स्पिरिचुअल स्टोन्स तुमने कहाँ पर छिपाए हैं। इतना कहकर तैन्यून अपनी डिवाइन आइज का यूज उन पर करता है और वो एल्डर तुरंत उसको बता देते हैं कि वो सारे स्पिरिट स्टोन्स डिसिप्लिन हॉल के डार्क रूम में है। फिर तैन्यून उससे कहता है कि तो फिर ठीक है, मुझे वहाँ पर ले चलो। जिसके बाद एल्डर उसको वहाँ पर ले जाते हैं। उस जगह पर पहुँचने के बाद तैन्यून कहने लगता है कि यहाँ पर तो कितनी सारी चीजें हैं। तैन्यून के सामने मिलियंस और टॉप क्वालिटी ग्रेन्स भी थी। उन सभी चीजों को देखने के बाद तैन्यून कहने लगता है कि यहाँ पर तो twenty million high grade spirit stones हैं। ये लॉ एनफोर्समेंट एल्डर तो बहुत ज्यादा रिच है। फिर तभी तैन्यून उन सारे स्पिरिट स्टोन्स को ले लेता है और कहता है कि ये सब मेरे मेरिटोरियस लाइनेज के लिए काफी है। जिसके बाद तैन्यून उस एल्डर को नॉर्मल कर देता है और वहाँ से जाने लगता है। अब नॉर्मल होते ही वो एल्डर कहने लगता है कि मेरे सारे स्पिरिट स्टोन्स कहाँ गए, जिस पर तैन्यून कहता है कि वो सब मेरे पास है। फिर तभी एल्डर उससे कहता है कि आपने मेरा सब कुछ ले लिया और मेरे पास बस एक सोल बची हुई है, तो प्लीज अब तो मुझको जाने दीजिए। जिस पर तभी तैन्यून उससे कहता है कि मैं तो बस चाहता था कि तुम लास्ट बार इन सब चीजों को देख लो, और इतना कहते ही तैन्यून उसको मार डालता है। फिर तैन्यून खुद से कहने लगता है कि इतने सारे स्पिरिचुअल स्टोन्स का यूज करके हम गोंगचुन लाइनेज के डिसाइपल्स के लिए काफी सारे एलिक्सर्स ले सकते हैं, तो अब तैन शाओशी में विजिट करने का वक्त हो गया है। इतना कहकर तैन्यून वहाँ से जाने लगता है और फिर इसी सीन के साथ हमारा आज का ये एपिसोड यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। होप करती हूँ कि आपको आज का एपिसोड भी अच्छा लगा होगा, साथ ही मेरी एक्सप्लेनेशन भी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर दी जाना। साथ ही नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा उसके बारे में जानने के लिए आप नॉवेल्स भी देख सकते हैं, जो कि आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। तो आप बहुत ही जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो में। Bye bye.